तो नमस्कार बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है बेटा आज की क्लास के अंदर। आज की इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे parliament of India यानी कि भारत की संसद। भारत की संसद बोल लीजिए, भारत की parliament बोल लीजिए, जहां पर कानून बनता है, जिस कानून को हम लोग फॉलो करते हैं। आज हम वो सारी बातें पढ़ने वाले हैं कि parliament का पूरा का पूरा प्रोसेस क्या रहता है। पहली बात यह समझ लेंगे, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो रेलवेज हो, चाहे वो ईपीएफओ हो, चाहे वो कोई भी एग्जाम, चाहे वो आपका स्टेट पीसीएस या यूपीएससी क्यों ना हो, ये टॉपिक आपके एग्जाम में 100% आएगा ही आएगा, जो मर्जी हो जाए। तो आज के बेटा इस क्लास के अंदर हम कवर करेंगे parliament के बारे में वो सारी चीजें जो एग्जाम को लेके इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो आइए क्लास को पहले स्टार्ट करते हैं बेसिक तरीके से कि parliament of India के बारे में क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती क्या है, है ना। जैसे कि हमारे देश के अंदर आप लोग जानते हैं <clears throat> एक प्राइम मिनिस्टर होता है, एक प्रेसिडेंट होता है। अगर ऐसा बोला जाए कि ज्यादा पावर किसके पास है, ज्यादा पावर हमारे प्राइम मिनिस्टर के पास है। उस कंपैरिजन में राष्ट्रपति के पास पावर कम होती है, है ना, क्योंकि हमारे देश के अंदर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पाई जाती है। उसके कैरेक्टरिस्टिक क्या है आगे हम डिस्कस करेंगे उसके आगे। तो एक बार पढ़ लेते हैं बेसिकली कि भैया भारत के अंदर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कैसे काम करती है। The Indian constitution establish a parliamentary form of government at the both level, यानी कि national level and state level. हमारे भारत में संविधान की राष्ट्रीय और राज्य दोनों स्तरों पर सरकार के संसदीय स्वरूप की स्थापना करता है। हमारे संविधान ने बोला है भैया, चाहे बात सेंटर की हो या बात आपके स्टेट की हो, दोनों में ही आपको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखने को मिलेगी। आर्टिकल 74 और आर्टिकल 75, अगर मैं आपसे सेंटर लेवल पे बात करूं, यहां पर आपका आर्टिकल 74 और आर्टिकल 75 हमें यह डिफाइन करता है कि हमारे संविधान के अंतर्गत सेंटर में यानी कि केंद्र के अंदर आपको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखने को मिलती है। इसके बाद अगर बात करूं आपसे मैं अनुच्छेद एक और अनुच्छेद एक बात करता है कि राज्य सरकारें किस प्रकार से बनेंगी। देखो यार, चाहे मैं आपसे बात करूं हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की, चाहे बात करूं मैं आपसे हमारे स्टेट गवर्नमेंट की, यहां पर आपको नाम अलग अलग जरूर सुनने को मिलेंगे, लेकिन आपके सारे काम सेम के सेम होंगे। जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट में आपका लोकसभा होगा, राज्यसभा होगा, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट में आपका क्या होगा बेटा, लेजिस्लेटिव असेंबली होगा, विधानसभा होगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल होगा, विधान परिषद होगा, ठीक है। यहां पर भी दो हाउस हैं, यहां पर भी दो हाउस, लेकिन यहां पर एक डिफरेंस है। केंद्र के अंदर दो हाउस हैं, लेकिन स्टेट के लेवल पर दो हाउस हो सकते हैं। राज्य सरकार में दो हाउस हो सकते हैं, विधानसभा और विधान परिषद। यानी कि मैं आपको लिखता हूं सामने एक बार, ये होता है बेटा हिंदी के अंदर विधान सभा और बेटा ये होता है आपका विधान परिषद, विधान परिषद, ठीक। जहां पर भी राज्य सरकारें हैं जिस स्टेट के अंदर आपको विधानसभा देखने को मिलेगी, लेकिन विधान परिषद हर जगह पर नहीं है, विधान परिषद हर जगह पर नहीं है, राइट। लेकिन parliament स्टेट की रिक्वेस्ट से विधान परिषद स्टेट के अंदर क्रिएट कर सकती है according to the population of that state, कि उस स्टेट की, राज्य की पॉपुलेशन कितनी है उसके अकॉर्डिंग आप विधान परिषद को बनवा सकते हो। लेकिन अगर मैं केंद्र में आ जाऊं तो केंद्र में आपको लोकसभा, केंद्र में आपको लोकसभा और राज्यसभा, आपको राज्यसभा, ये दोनों आपको देखने के लिए मिलती हैं, राइट। ये आपका बेसिक हो गया। देखो अगर आप लोग कोई भी लेक्चर अटेंड कर रहे हो किसी भी चीज का, तो अपने हाथ में पेन और कॉपी लेकर बैठा करो कि आप एक्स्ट्रा चीज लिख जाएं, ठीक है। तो यस, अगर मैं इसके बाद आगे चलूं आपसे, तो आपका बेसिक ये बेटा हो गया कि भारतीय संविधान राष्ट्रीय और राज्य दोनों स्तरों पर सरकार के सदस्य, संसदीय स्वरूप की स्थापना करता है। अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत केंद्र के अंदर और एक सौ तिरसठ और एक सौ चौसठ के अंदर राज्य के अंदर, यानी कि हमें केंद्र और राज्य दोनों के अंदर आपको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पाई जाती है। जब भी आपको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को समझने का ट्राई करना है कि भैया चलो एक तो ये टाइप हो गया सर, इसके अलावा टाइप क्या है? इसके अलावा बेटा एक और टाइप भी है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, जो आपके यूएसए के अंदर पाई जाती है। यूएसए में क्या है? यूएसए के अंदर सारा का सारा खेल प्रेसिडेंट का होता है, वहां पर प्राइम मिनिस्टर होता ही नहीं है, है ना। यहां पर हमारे देश में सरकार का head, head of the government कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर होगा। वहां पर हेड ऑफ द गवर्नमेंट, सरकार का नेता कौन होगा? प्रेसिडेंट होगा। इस तरीके से काम चलता है ना, क्योंकि यूएसए के अंदर तो प्राइम मिनिस्टर का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, वहां सिर्फ प्रेसिडेंट का कॉन्सेप्ट है। हमारे देश में प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट दोनों का कॉन्सेप्ट है और दोनों अपने अपने अलग फंक्शंस कर रहे हैं, राइट। चलिए, तो इसके साथ साथ अगर हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात कर ही रहे हैं तो हम जरा इसको, इसके कुछ फीचर्स समझने का ट्राई करेंगे। भैया इसके फीचर्स क्या-क्या होते हैं? तो जैसे पहला फीचर क्या है कि एक आपका नॉमिनल हेड होगा और एक आपका रियल हेड होगा। किसके अंदर? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर। जैसे कि तो सर नॉमिनल कौन होगा बेटा? नॉमिनल मतलब जो सिर्फ कहने कहने का हेड है, that is president, that is president. Second आपका रियल हेड सर कौन होगा? असली नेता कौन है? असली हेड कौन है भैया? वो है प्राइम मिनिस्टर, वो है प्राइम मिनिस्टर। सर कैसे बोल सकते हैं आप ऐसे? और सर आप ऐसा बोल के क्या प्रेसिडेंट की शक्तियों को कम बता रहे हो, या सर आप ऐसा बोल के प्रेसिडेंट की पोस्ट को कम बताना चाहते हो? ऐसा कुछ नहीं है भाई। मैं आपको बताऊंगा, एक आर्टिकल है, there is one article, article 74। Article 74 क्या बोलता है कि केंद्र में यानी कि सेंटर में एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा। सेंटर में एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि बेटा एक मंत्रिमंडल होगा। क्या होगा? एक, एक मंत्री मंडल होगा, ठीक है। इस मंत्रिमंडल का हेड होगा प्राइम मिनिस्टर, इस मंत्रिमंडल का हेड होगा प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। अब आर्टिकल 74 क्या बोलता है कि एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा जिसका हेड होगा प्राइम मिनिस्टर, और उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का क्या काम है? उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का काम है प्रेसिडेंट को एडवाइस करना। और यहां पर गौर करने वाली बात यह है कि जो भी एडवाइस ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट को करेगा, प्रेसिडेंट को वो बात माननी पड़ेगी। सबसे मेन बात यह वाली है। ऐसा होना कि चलो राष्ट्रपति को ये लोग सलाह दे रहे हैं और राष्ट्रपति सलाह माने या ना माने वो अलग बात है। जैसे कि एग्जांपल लेता हूं उससे मैं, जैसे ऐसा कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट के जज को अगर रिमूव करना है तो रिमूव करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास है, ऐसा कहा जाता है ना। लेकिन बेटा उसके लिए भी उसको parliament से रेजोल्यूशन को स्पेशल मेजोरिटी से पास कराना पड़ेगा। अगर पास हो जाएगा तो वो कर देगा, अगर पास नहीं होगा तो नहीं करेगा। तो यहां पर जो रियल शक्ति आई वो आई सरकार के पास। हमारे देश में जो रियल शक्ति क्या है बेटा, वो रियल शक्ति सरकार के पास है। और सरकार का नेता कौन होता है? सरकार का नेता होता है prime minister. That is why, that is why prime minister is the real head of the government and president is the nominal head of the government. ये हुआ पहला फीचर, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, सेकंड चीज पर आएंगे, इसे मिटाएंगे जरा एक बार। सेकंड पॉइंट आएगा मेरे दोस्त यहां पर, बड़ा अच्छा पॉइंट है सेकंड वाला भी। सेकंड पॉइंट की collective, collective responsibility, collective responsibility. आपके एग्जाम में कभी बार बार क्वेश्चन आता है कि भैया ये जो आपकी सरकार है, ये जो आपकी सरकार है, या फिर एग्जाम में आएगा लोकसभा, है ना, जो आपकी सरकार है जो लोकसभा के अंदर बैठती है। अब सरकार को बेसिकली हम ये पूछते हैं कि जो हमारी सरकार है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल, बताइए। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी लोकसभा के लिए होती है। तो ये एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का फीचर है कि council of minister is responsible for the Lok Sabha. कि अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने कोई बिल पास किया और अगर उस बिल को पास नहीं किया गया है ना, तो भैया उनको उससे रिजाइन करना पड़ेगा। या मानिए कि किसी अपोजिशन पार्टी ने नो कॉन्फिडेंस मोशन पास कर दिया, तो उस केस में सरकार को, उस केस में सरकार को रिजाइन करना पड़ता है, क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबल। अगर लोकसभा में आपकी हार हो जाएगी तो आपको रिजाइन करना पड़ेगा। यही होती है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो लोक तो council of minister is collectively responsible for the Lok Sabha. वैसे तो ऐसा बोल सकते हैं कि council of minister is responsible for the parliament, लेकिन उस parliament के अंदर आपका राज्यसभा लोकसभा दोनों आ जाते हैं। अगर आप प्रिसाइजली बोलूं या फिर बिल्कुल एक एग्जैक्टली बोलने की बात करूं तो council of minister is responsible for the Lok Sabha, right. ये आपका सेकंड पॉइंट हो गया। अब आएगी थर्ड बात। थर्ड आएगा आपका प्रधानमंत्री का, प्रधानमंत्री का नेतृत्व, प्रधानमंत्री का नेतृत्व मतलब क्या सर इसका ये बताइए कि सर इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप, यानी कि प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप। देखो एक समझने का ट्राई करते हैं कि लोकसभा बनती कैसे है। भारत को, पूरे भारत को अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया जाता है। भारत को अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में ऐसे कर करके डिवाइड किया जाता है, ठीक। अब सिंपल बात क्या है कि भारत के अंदर अलग अलग स्टेट बटे हुए हैं, भारत के अंदर अलग अलग स्टेट बटे हुए हैं, तो अलग अलग स्टेट को उनकी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग अलग अलग हिस्से के अंदर डिवाइड करते हैं। उस हिस्से को बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसीज। जैसे दिल्ली के अंदर टोटल सात कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, तो सात जगह से मेंबर ऑफ parliament को चूज किया जाएगा, सात जगह से मेंबर ऑफ parliament को चूज किया जाएगा। हर स्टेट से ऐसे मेंबर ऑफ parliament की सीट के लिए लोग लड़ाई लड़ते हैं, चुनाव लड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद जो लोग लोकसभा के अंदर चुनकर आएंगे, मानो कि 2024 का इलेक्शन होता, मान लेते हैं कि 2024 का इलेक्शन हुआ, पूरे देश में इलेक्शन चला, और वहां से बीजेपी ने, वहां से बीजेपी ने 543 में से 300 सीटें जीत ली, 543 में से 300 सीटें जीत ली, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो यहां पर बीजेपी किसके अंदर आ गई है बेटा? यहां पर बीजेपी की सरकार बनेगी, गारंटेड बात है। यहां पर बीजेपी मेजोरिटी में, तो बीजेपी की सरकार बनेगी। अब जब बीजेपी सरकार बनाएगी तो अपना एक नेता चुनेगी। जैसे मानो कि इस बार भी नरेंद्र मोदी साहब को अपना वो नेता ही लीडर चुनते हैं, ऐसा मान लेते हैं, तो फिर नरेंद्र मोदी साहब दोबारा प्राइम मिनिस्टर के सामने हमें देखने को मिलेंगे, राइट। तो यहां पर बात समझने वाली क्या है, अगर पूरी सरकार ने प्राइम मिनिस्टर को अपना लीडर चुन लिया तो वो सरकार का लीडर हुआ, first of all head of the government हो गया। सेकंड पॉइंट, लोकसभा का नेता कौन होता है? एग्जाम में क्वेश्चन कई बार आता है। अब लोकसभा का नेता और लोकसभा का अध्यक्ष, ये दोनों अलग बातें हैं। लोकसभा का नेता होता है प्राइम मिनिस्टर और लोकसभा का अध्यक्ष होता है लोकसभा का स्पीकर। इन दोनों बातों में कंफ्यूज मत होइएगा। एग्जाम में, एग्जाम में आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है और बच्चा लोकसभा के नेता के क्वेश्चन में स्पीकर को टिक करके आता है, लेकिन आपने नहीं करना, ठीक है। तो बेटा यहां पर क्या बात समझ आई मुझे, मुझे बात यहां पर यह समझ आ रही है कि अगर सरकार के चुनने के बाद अगर प्राइम मिनिस्टर को नेता बनाया जाएगा और वो प्राइम मिनिस्टर लोकसभा का भी लीडर बनेगा, काउंसिल मिनिस्टर का भी हेड बनेगा, तो यस डेफिनेटली जो लीडरशिप रहेगी वो एग्जैक्ट लीडरशिप प्राइम मिनिस्टर की रहेगी। तो जो प्राइम मिनिस्टर कहेगा वही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स करेगा, और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कलेक्टिवली कहेगी वही काम प्रेसिडेंट करेगा। तो यहां पर इसीलिए कहा जाता है कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ज्यादा पावर प्राइम मिनिस्टर के पास है as compare to the president, समझे? तो इसको सही या गलत नहीं लेना। अब बच्चे बहुत सारे ऐसे बोलते हैं कि यार सर प्रेसिडेंट फिर बनाया ही क्यों है, तो प्रेसिडेंट की सीट बनाने की जरूरत ही क्या थी? ये भी आप गलत बोल रहे हो। गलत क्यों बोल रहे हो आप इसके अंदर? सोचो कि पूरे देश को चलाने का काम क्या सिर्फ एक इंसान को देना चाहिए?
जिसको हम चुन भी नहीं रहे हैं। प्रेसिडेंट को आप या मैं चुनते नहीं है, हम चुनते हैं किसको? हम चुनते हैं हमारे मिनिस्टर्स को, और उन मिनिस्टर्स में से एक बंदा प्राइम मिनिस्टर बनता है। क्या आपने आज तक प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन के लिए कंटेस्ट किया किसी ने? कभी नहीं किया। हमेशा हर बंदा मेंबर ऑफ parliament के लिए कंटेस्ट कर रहा है। समझे मेरी बात आप? जितने भी नेता हैं ये लोग मेंबर ऑफ parliament बनने के लिए कंटेस्ट करते हैं। अब मेंबर ऑफ parliament बनने के लिए कंटेस्ट अगर ये लोग कर रहे हैं तो उनमें से कोई इंसान एक जाकर parliament में जाकर प्राइम मिनिस्टर बनेगा। लेकिन इन लोगों को चुन तो हम रहे हैं ना, तो जिन लोगों को हम चुन रहे हैं शक्ति उनके पास होनी चाहिए। लेकिन प्रेसिडेंट को हम लोग नहीं चुनते तो शक्ति प्रेसिडेंट के पास नहीं होनी चाहिए। उनके पास जितनी शक्ति होनी चाहिए उतनी शक्ति बहुत है, समझे? राइट। अगला पॉइंट, तो हमारे तीन पॉइंट यहां पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ अगर मैं आगे बढ़ूं आपसे तो हमने बात वैसे तो कर ली है, लेकिन एक अलग पॉइंट और भी आएगा। क्या पॉइंट है भैया अलग? चलो देख ले जरा एक बार, इसको मिटाओ पहले। एक पॉइंट बेटा और क्या आएगा आपका यहां पर, अनदर पॉइंट फोर्थ मैं बोलता हूं यहां पे आपसे। Fourth point is majority party rule. Fourth point is majority party rule. जैसे भैया मैंने बोला आपको 2024 का इलेक्शन होगा, है ना, टोटल सीट 543 है, उसमें से अगर बीजेपी 300 सीटें जीत जाएगी तो भैया जो ज्यादा सीटें जीत जाती है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर, वही पूरे पांच साल तक सरकार चलाती है, वही वही सरकार बनाएगी, है ना। कभी कभी क्या होता है कि कोई एक सरकार यानी कोई एक पार्टी मेजोरिटी वोट नहीं जीत पाई तो दो पार्टी मिलकर एक संगठन बना लेते हैं, वो बना लेगी गवर्नमेंट। तो सीधी बात क्या है कि जिसके पास ज्यादा सीटें होंगी सरकार वही बनाएगा। सीधी बात तो ये वाली है, बहुत प्लेन और बहुत क्लियर बात है ये वाली। ये बात समझ आ गई हमें। ये हमारा हो गया चौथा पॉइंट। पांचवा पॉइंट है, पांचवा पॉइंट एक और पॉइंट भी होता है। आइए let's talk about the fifth point and the last point. ये सारे बेटा फीचर आपके एग्जाम में आते हैं। आपका पांचवा फीचर रहेगा यहां पर bicameral, bicameral legislature. Sir इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा बेटा द्विसदनीय, द्विसदनीय मतलब केंद्र के अंदर या राज्य के अंदर आपको दो सदन देखने को मिलेंगे। यानी कि देखो केंद्र में दो सदन है, राज्य में दो सदन हो सकते हैं, यानी कि एक लोकसभा और एक राज्यसभा, एक लोकसभा एक राज्यसभा, यानी कि दो सदन होंगे। इसी को बोलते हैं बाइकैमरल लेजिस्लेचर, ठीक है, यानी कि द्विसदनीय सभा, ठीक है बेटा। तो ये सारे के सारे आपके फीचर्स हो गए इसको अगर एक सेकंड में रिवाइज करने की बात करी जाए तो पहला फीचर एक नॉमिनल हेड होगा और एक रियल हेड होगा। नॉमिनल होगा प्रेसिडेंट, रियल होगा प्राइम मिनिस्टर। इसके आगे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी किसकी बेटा? सरकार की। किसके प्रति? ये होगी मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी लोकसभा के प्रति, ठीक है। इसके बाद प्रधानमंत्री का नेतृत्व यानी कि प्राइम मिनिस्टर का लीडरशिप रहेगी। सेकंड बात, जो पार्टी ज्यादा सीट जीतेगी वही सरकार बनाएगी। अगला point last, bicameral legislature, द्विसदनीय आपको हाउस देखने को मिलेगा, आपको द्विसदनीय आपको सदन देखने को मिलेगा। Right answer is, right answer is Lok Sabha and Rajya Sabha आपके केंद्र के अंदर, लोकसभा एंड राज्यसभा आपके केंद्र के अंदर। ये आपका हो गया basic parliamentary form of government का मतलब। आगे बढ़ेंगे, अब अगले पॉइंट पर आएंगे। नेक्स्ट हम आएंगे parliament of india पर, यानी कि भारत की संसद, यानी कि भारत <clears throat> की संसद। क्या बोलती है भैया ये? भारत के संसद के तीन पार्ट होंगे, एक लोकसभा, एक राज्यसभा। आप में से आधे बच्चे यही जानेंगे कि लोकसभा और राज्यसभा मिलकर, यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड, ये दोनों मिलकर भारत की संसद बनाते हैं, लेकिन आप गलत बोल रहे हो। यहां पर एक चीज और भी आएगी, that is भारत का प्रेसिडेंट, कि president of India, president of India, ये तीनों बेटा, ये तीनों मिलकर भारत की संसद का या भारत की parliament का निर्माण करते हैं। तो अगर आपके एग्जाम में, और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया भी हुआ है कि इनमें से कौन भारत की parliament का पार्ट नहीं होगा, लोग प्रेसिडेंट आंसर करके आते हैं कि भैया प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया संसद का पार्ट नहीं है। मैं ये नहीं बोल रहा आपको कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया लोकसभा या राज्यसभा का मेंबर है, ये गलती करनी नहीं कहीं भी। प्रेसिडेंट या राष्ट्रपति कभी भी लोकसभा या राज्यसभा का मेंबर नहीं हो सकता। लेकिन उसी के साथ में अगर मैं संसद की बात करूंगा तो संसद को पूरा करने के लिए मुझे ये तीन नाम लिखने पड़ेंगे, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ये तीनों ही मिलाकर भारत की संसद का या parliament का निर्माण करते हैं। तो ये बात आप नहीं भूलेंगे, ठीक है भैया। चलिए आगे बढ़ेंगे इसी के साथ साथ अगला पॉइंट आपका एक आर्टिकल 79 है, वो बताता है हमें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ parliament के बारे में। क्या बोलता है ये आर्टिकल 79, क्या बोल रहा है ये समझते हैं। ये बोलता है कि there shall be a parliament for the union, यानी कि हमारे केंद्र के लिए, यानी कि हमारे केंद्र के लिए एक parliament होनी चाहिए। और उसके अंदर क्या क्या आएगा, which shall consist the president, and two houses to the known as Council of States and the House of the People. इसी का हिंदी पढ़ते बेटा एक बार। संघ के लिए एक संसद होगी जिसमें राष्ट्रपति और दो सदन होंगे जिन्हें क्रमशः राज्यों की परिषद और लोकसभा के रूप में जाना जाएगा। ठीक है, एक बार समझ लो अभी, एक होगा आपका लोकसभा, एक होगा आपका राज्यसभा। लोकसभा को हाउस ऑफ पीपल भी कहा जाता है, हाउस ऑफ पीपल भी कहा जाता है। साथ साथ इसका एक और नाम भी है, that is popular chamber. Popular chamber भी इसे ही कहा जाता है, पॉपुलर चैम्बर भी इसे ही कहा जाता है। साथ साथ राज्यसभा को बोला जाता है council of states, council of states भी कहा जाएगा राज्यसभा को। ठीक है, समझे मेरी बात आप? ये आपको बातें याद रखनी है, आपने बातें भूलनी नहीं। एग्जाम में कभी कभी पूछ लेते हैं बातें ये वाली कि चेक करने के लिए बच्चे की नॉलेज एक्चुअली में कितनी है और कितनी नहीं है। ठीक है, इसके साथ साथ राज्यसभा को बोला जाता है अपर हाउस, अपर हाउस भी बोला जाएगा राज्यसभा को, और इसको बोला जाएगा lower house. Upper house Rajya Sabha, lower house Lok Sabha. ठीक है, अब ये बातें भूलेंगे नहीं बिल्कुल भी, वो एग्जाम में चीजें आती हैं, राइट। तो यस, अगर आप में से कोई बच्चा ये सब बात, ये सब लिखना चाहता हो बेटा लिख सकता है। बाकी इसकी पीडीएफ मैं आपको दिलवा दूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि बच्चों को पीडीएफ चाहिए होती है ना, तो पीडीएफ के लिए बेटा आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। उस एप्लीकेशन में आपको कम्युनिटीज के अंदर मेरा ग्रुप मिलेगा, gs by sahil madaan sir, वहां पर मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट, नेक्स्ट। अब बात करेंगे हम राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा, ठीक है, अगर वैसे राज्यसभा की बात करूं तो फोर्थ जो हमारा स्केड्यूल है, यानी कि हमारी जो चौथी अनुसूची है, जो हमारी चौथी अनुसूची है संविधान की, वो राज्यसभा के सीट के बारे में बात करती है। यानी कि सीट का जो एलोकेशन राज्यसभा का, वो बात करता है किसका भी है, वो बात करेगा किसके अंदर, चौथी अनुसूची के अंदर। एग्जाम में कभी-कभी आता है कि फोर्थ शेड्यूल क्या होता है, तो हमें ध्यान रखना है fourth schedule related to Rajya Sabha. ठीक है, सिंपल पॉइंट। आगे बढ़ेंगे इसके बाद, अब बात आएगी सीट्स की। अब सीट्स दो तरह की हो सकती हैं, पहली मैक्सिमम सीट्स और दूसरी, दूसरी कितनी बेटा, दूसरी आपकी प्रेजेंट सीट, दूसरी आपकी प्रेजेंट सीट। ठीक है, तो अगर मैं राज्यसभा की बात करूंगा तो मैक्सिमम सीट बनती है आपकी 250 और प्रेजेंट में है 245, प्रेजेंट में है 245, प्रेजेंट में है 245। ठीक है, राइट।
मैं आपसे अगर यहां पर बात करूं 245 के अंदर, तो आपको यहां पर देखने को मिलेगा दो सौ उनतीस प्लस चार प्लस बारह। सर ये क्या है? दो सौ उनतीस तो बेटा राज्य से लोग चुने गए हैं, चार बेटा यूनियन टेरिटरी से, केंद्र शासित प्रदेश से लोगों को चुना गया, ठीक है। और सर ये बारह कौन से हैं? अब क्या सर ये पाकिस्तान से, चाइना से, बांग्लादेश से आए हैं? ना ना, ऐसा कुछ नहीं है <laughs> बेटा, ये आए हैं नॉमिनेट करके, इनको नॉमिनेट किया गया, ठीक है, इनको नॉमिनेट किया गया। अब सर इन चार, इन बारह लोगों को नॉमिनेट करता कौन है? बेटा इन्हें नॉमिनेट करेगा राष्ट्रपति, इन बारह लोगों को नॉमिनेट करेगा राष्ट्रपति, ठीक है। तो पहले समझ लेते हैं कि भैया ये लोग कैसे आते हैं चुनकर, है ना। तो पहले हम बात करते हैं दो सौ तैंतीस लोगों की। पहले हम बात करेंगे कि दो सौ तैंतीस लोग ये राज्यसभा के अंदर चुनकर कैसे आए हैं, राज्यसभा के अंदर चुनकर कैसे आए हैं। तो यहां पर ना इसके नाम के अंदर ही इसका आंसर है। यहां पर क्या लिखा हुआ है? राज्यसभा, राज्यों की सभा। किसकी बेटा? राज्यों की सभा, council of, council of states, समझे? ये बात यहां पर समझने वाली है। यहां पर आपने क्या समझना है कि हमारे हर राज्य में, हमारे हर राज्य के अंदर एक विधानसभा होती है, हमारे हर राज्य में एक विधान सभा होती है। करेक्ट, मैं गलत तो नहीं बोल रहा बेटा, होती है कि नहीं होती? यस, वेरी गुड। इसके साथ साथ बहुत ही भद्दा ही लिखा गया, इसको जरा ठीक कर लें इसको बेटा एक बार, विधानसभा को विधान सभा होती है। विधानसभा के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं उनको हम लोगों ने चुनकर बिठाया है। जैसे मानो कि मैं दिल्ली में हूं, मान लेते हैं दिल्ली में राज्यसभा की तीन लोग दिल्ली से चुनकर आते हैं राज्यसभा के अंदर। वैसे तो राज्यसभा यूनियन टेरिटरी है, है ना। एक अब दिल्ली के एग्जांपल ले लो, मानो दिल्ली में से तीन लोग चुनकर आते हैं, तो वो तीन लोगों को चुनेगा कौन? उन तीन लोगों को राज्यसभा के अंदर चुनकर भेजेगा कौन? ये पॉइंट बहुत जरूरी समझने वाला। तो हम यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा ये कि जिन लोगों को दिल्ली के अंदर विधानसभा के अंदर चुनकर बिठाया है वो लोग अपने में से कुछ लोगों को चुनकर भेजेंगे राज्यसभा के अंदर। यानी कि जो लोग राज्यसभा के अंदर बैठे हुए हैं उन्हें कौन चुनेगा? उनको चुनेगा, they are the member of Rajya Sabha are indirectly elected by the elected member of legislative assembly. यानी कि जो विधानसभा के अंदर चुने हुए, जनता के द्वारा चुने हुए लोग बैठे हैं, वही लोग चुनकर, वही लोग अपने में से कुछ लोगों का इलेक्शन करके, इसे बोलते हैं इनडायरेक्ट इलेक्शन, इनडायरेक्टली इलेक्शन करके राज्यसभा के अंदर लोगों को भेजेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं, आइए एग्जाम्पल लेते हैं, क्या एग्जाम्पल होगा। मानकर देखो भारत का एक स्टेट है पंजाब, मानकर देखते हैं भारत का एक स्टेट है पंजाब।
भारत का एक स्टेट है पंजाब, मान लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल ले रहे हैं बेटा, सिर्फ एग्जाम्पल लिया है, मुझे एग्जैक्टली ऐसे याद नहीं आ रहा कि पंजाब की सीटें कितनी है। एग्जाम्पल लो कि पंजाब की 10 सीटें हैं राज्यसभा की, कि पंजाब ने अपने स्टेट में से 10 लोगों को चुनकर राज्यसभा के अंदर भेजना है। ये आपका हुआ पूरा का पूरा राज्यसभा, ये आपका हुआ राज्यसभा। यहां पर आपको 10 लोग पंजाब से देखने को मिलेंगे। अब क्वेश्चन आएगा कि जब भैया राज्यसभा का इलेक्शन हम लोग नहीं कर रहे हैं, राज्यसभा का इलेक्शन इनडायरेक्टली हो रहा है, तो ये लोग यहां पहुंचे हैं कैसे? अब पंजाब के अंदर एक विधानसभा है, पंजाब के अंदर एक विधानसभा है, ठीक। तो पंजाब के लोगों ने अनाउंसमेंट कर दिया कि भैया 10 राज्यसभा की सीटों के लिए इलेक्शन होने वाले हैं, तो जिन लोगों ने, जो लोग राज्यसभा का मेंबर बनना चाहता है वो लोग इस इलेक्शन के लिए पार्टिसिपेट कर सकता है, ठीक है। अब क्या होगा कि पंजाब के विधानसभा के लोग इन 10 लोगों के लिए वोटिंग करेंगे, पंजाब के विधानसभा के लोग इन 10 लोगों के लिए वोटिंग करेंगे। मानो कि इन 10 सीट के लिए, इन 10 सीटों के लिए 50 लोगों ने पर्चे भरे। उन 50 लोगों में से 10 लोगों को चुनने का काम विधानसभा के अंदर बैठे हुए, पंजाब की विधानसभा के अंदर बैठे हुए मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज के लोगों को मिला, यानी कि वहां के विधायक को मिला। तो ये 10 लोगों को चुनेंगे और ये 10 लोग जाकर पंजाब के अंदर बैठ जाएंगे। ये 10 लोग जाकर राज्यसभा के अंदर जाकर बैठ जाएंगे पंजाब को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो जैसे यहां पर पॉइंट समझने वाला क्या है बेटा, यहां पर पॉइंट समझने वाला यह है, बहुत अच्छा पॉइंट है ये वाला, कि अगर कि अगर कि अगर राज्यसभा का नाम राज्यसभा क्यों है, यहां पर बात समझने वाली है कि राज्यसभा का नाम राज्यसभा क्यों है, क्योंकि यहां पर जो लोग बैठे हैं वो भारत के अलग-अलग राज्यों को, वो भारत के अलग-अलग राज्यों को क्या कर रहे हैं बेटा, अलग-अलग राज्यों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अलग-अलग राज्यों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। और अपने ही राज्य के लोग, जो लोग उनके राज्य विधानसभा के अंदर बैठे हैं, वही लोग उनको चुनकर, वही लोग उनको चुनकर राज्यसभा के अंदर अपने स्टेट को रिप्रेजेंट करने के लिए भेज रहे हैं, ठीक है। जैसे एक आम आदमी पार्टी का, आम आदमी पार्टी का राघव चड्ढा, आपने इनका नाम कई बार सुना होगा, ये न्यूज में कई बार आते हैं, राघव चड्ढा, इनका नाम न्यूज में कई बार आता है, ठीक। ये दिल्ली से, मतलब ये, ये पंजाब से बेसिकली, ये आम आदमी पार्टी के राज्यसभा के मेंबर है, ये आम आदमी पार्टी के राज्यसभा के मेंबर है, ठीक है। तो इनको पंजाब की, इनको पंजाब की विधानसभा ने चुनकर राज्यसभा का मेंबर बनाया कि भैया पंजाब से आम आदमी पार्टी को राजीव राघव चड्ढा रिप्रेजेंट करेगा, समझे? ऐसे लोग चुने जाते हैं। ठीक है बेटा, अगर आपको कोई बात इस लेक्चर में समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो कि सर ये बात समझ नहीं आई है ना, इसको सर एक बार समझा दीजिए, मैं आपको कमेंट में खुद आकर उस बात को समझाऊंगा, राइट। चलिए, तो बेटा आपका बेसिक हो गया राज्यसभा के बारे में। और सर जो स्टेट्स को राज्यसभा की सीट्स एलोकेट करी जाएंगी वो करी जाएंगी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग, वो करी जाएंगी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये बात होगी हमारे किन लोगों की, जिन लोगों को इलेक्शन के द्वारा, जिन लोगों को इलेक्शन के द्वारा चुनकर राज्यसभा के अंदर बैठाया जाएगा, बात तो उनकी हो गई है। एक बात और भी है, एक बात है इन बारह लोगों की जिनको नॉमिनेशन के द्वारा, जिनको नॉमिनेशन के द्वारा राज्यसभा के अंदर सीट मिलेगी, और करेगा कौन, इसे करेगा राष्ट्रपति। अब राष्ट्रपति ने बोला कि चलो बारह लोगों को रिप्रेजेंट करना है, बारह लोगों को नॉमिनेट करना है, तो बारह लोग होंगे कौन? तो उन्होंने चार फील्ड चूज करी। पहली पहली फील्ड आर्ट्स, दूसरी फील्ड सोशल सर्विस, तीसरी फील्ड आपकी साइंस, चौथी फील्ड आपकी लिटरेचर। अगर आप ध्यान से इसको समझोगे ना चारों को, तो आपको लगेगा सर दुनिया भर का, आपको लगेगा सर दुनिया भर के जितने भी प्रोफेशंस है, जितनी भी फील्ड है सर, वो सारी इसी में आ गई हैं। जितनी फील्ड आपकी ये IT, YT, science, research, सारा साइंस में आ जाएगा। जो लोग सारे आपके you know writers हैं, बड़े बड़े राइटर हुए, वो सारे लिटरेचर में आ जाएंगे। जो लोग खेल से संबंध करते हैं वो सर आर्ट्स में आ जाएंगे। और जो कहीं नहीं आएगा वो सोशल सर्विस में तो आ ही जाएगा। जैसे हमारे देश के एक मिनिस्टर हैं, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर प्रसाद, वो भी राज्यसभा के मेंबर हैं, वो भी राज्यसभा के मेंबर हैं, ठीक है, और वो मिनिस्टर बने हुए हैं। तो राज्यसभा का मेंबर भी भारत के अंदर एक मिनिस्टर बन सकता है, समझा मेरी आप? ये बात आपने भूलनी नहीं है गलती से कहीं भी। तो बेटा ये आपका बेसिक हुआ राज्यसभा के बारे में। आप चाहो तो इसको लिख लो, नहीं तो आपका पीडीएफ के अंदर सारा प्रोवाइड करा दूंगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लेक्चर लेते साथ साथ लिखते रहो, क्योंकि जब आप साथ साथ लिखोगे तो आपको चीजें जल्दी याद होंगी, अदरवाइज आप भूल जाओगे, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट। तो जो बातें हमने बेटा लिखी हैं ये सारी वही क्यों लिखी होंगी कि Rajya Sabha is the, Rajya Sabha is the upper house of the parliament and is termed as house of elders, क्योंकि यहां पर सारे बुजुर्ग लोग बैठते हैं, है ना। Rajya Sabha member are elected by the elected members of state legislative assemblies using a method of proportional representation. देखो जो मैं आपको अपनी काली स्लाइड पर लिखूंगा वही चीज एग्जैक्टली एक बुकिश लैंग्वेज में हमारी स्लाइड पर लिखी होगी। लेकिन मुझे लगता है कि ये जो बातें हैं अगर इनको बच्चों को नहीं समझाया जाएगा तो फिर लेक्चर पढ़ाने का कोई पॉइंट ही नहीं है, फिर तो बच्चा बुक के अंदर से पढ़ सकता है। तो मेरा आइडिया इन क्लासेस में यही रहेगा, जो आपको मैं हम ये नई चीज स्टार्ट कर रहे हैं आपके लिए, कि आपको एक रिकॉर्डेड क्लासेस मिले और आप एग्जाम से पहले पढ़कर चले जाएं। वहां मेरा आइडिया बेटा यही रहेगा कि आपको प्रॉपर तरीके से हर चीज समझाई जाए। चलिए आगे अगला पॉइंट अब पढ़ेंगे बेटा हम लोकसभा के बारे में। मैं आपको फिर बोल रहा हूं कि अगर आप में से किसी बच्चे को कोई चीज समझ ना आए या उनको डाउट रहे तो आप डेफिनेटली बेटा कमेंट बॉक्स के अंदर डाउट अपना लिख सकते हो कि सर ये बात समझ नहीं आई। ठीक है। राज्य लोकसभा, लोकसभा की अगर हम लोकसभा की अगर हम इसका नाम क्या होता है बेटा को, इसका नाम होता है पॉपुलर चैम्बर, इसका नाम होता है पॉपुलर चैम्बर, पॉपुलर चैम्बर या फिर हाउस ऑफ पीपल या फिर लोअर हाउस, या फिर लोअर हाउस। बेटा जो अंग्रेजी वाले नाम है ना, ये ये जो अंग्रेजी के नाम है, ये सारे के सारे नाम हमें किसने दिए हैं? ये सारे के सारे बेटा नाम ब्रिटिश सरकार ने दिए। ये सारे नाम हमें ब्रिटिश सरकार नहीं दिए, क्योंकि अगर कभी देखा जाएगा इतिहास में कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का जन्म कहां से हुआ है, ब्रिटेन से हुआ है। भारत के पास तो पहले कोई अपना रूप ही नहीं था सरकारों का, है ना। जब अंग्रेजों ने 200 साल राज किया तो वही राज करते रहे, तो जो उन्होंने फॉर्म किया हमने वही आके आगे कंटिन्यू कर दिया, हमने कुछ चेंज किया ही नहीं खास, राइट। हमें सही लगा कि चलो चल रहा है चलने दो, हम इसी में ही इंडियन फ्लेवर डाल देंगे, जो हम डाल तड़का डाल देते हैं, जो आपके लोकसभा में राज्यसभा के अंदर जो कुर्सियां उठा उठा के दूसरे को मारते हैं, वो एक इंडियन फ्लेवर ही तो है, वही तो मसाला है, है ना, वही हमें बाकी जगहों से अलग बनाया जाता है, राइट। <laughs> चलिए तो भैया अगर मैं लोकसभा की बात करूं तो लोकसभा की सीट्स है टोटल, लोकसभा की सीट्स हैं टोटल, देखो पहले सीट्स पांच सौ बावन थी और 545 थी, यानी कि मैक्सिमम पांच सौ बावन और प्रेजेंट प्रेजेंट 545, ठीक। लेकिन एक सौ चौथे one hundred fourth constitutional amendment act के बाद दो सीटें कम हो चुकी हैं, टू सीट्स आर लेस. कैसे? इस अमेंडमेंट ने बोला कि पहले लोकसभा के अंदर दो एंग्लो इंडियन को, दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से, दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से लोगों को नॉमिनेट किया जाता था, नॉमिनेट किया जाता था। लेकिन इस अमेंडमेंट एक्ट ने बोला कि अब ये नहीं किया जाएगा। तो राइट नाउ ये जो पांच सौ बाकी बावन सीटें हैं, ये सीटें पांच सौ बावन ना रह के पांच सौ पचास हो चुकी हैं और ये 545 ना रहकर 543 हो चुकी हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम अभी भी लोकसभा की वेबसाइट को खोलें तो मुझे पाँच सौ बावन और 543 देखने को मिलता है, लेकिन एग्जाम के अकॉर्डिंग 550 और 543 होगा, ठीक है, डन ब्रो। तो सर ये बताइए कि जो 543 लोग हैं, ये जो सर 543 लोग हैं जो आप प्रेजेंट मेंबरशिप है लोकसभा की, तो सर इनको किस प्रकार से सीटें प्राप्त होती हैं? बेटा इनको सीटें प्राप्त होती हैं डायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा, डायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा। सर वो कैसे? जैसे कि हर स्टेट में, हर स्टेट में लोकसभा का इलेक्शन होता है, हर स्टेट में लोकसभा का इलेक्शन होता है। जैसे राज्यसभा की सीटें होती हैं, सेम उसी तरीके से पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग लोकसभा की सीटें होती हैं, ठीक है। सिंपल बात तो ये वाली है। तो यहां पर जो ये डायरेक्ट इलेक्शन होगा आपका, यहां पर आप, मैं और हम सब खुद डायरेक्टली जाकर मेंबर ऑफ parliament चुनने के लिए वोट देकर आएंगे। तो हम दो बार डायरेक्ट इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। एक हम करते हैं विधानसभा के इलेक्शन के लिए, दिल्ली में 70 सीटें हैं विधानसभा के लिए, ठीक, और 7 सीटें हैं लोकसभा के लिए। दोनों को ही प्रत्यक्ष इलेक्शन के, प्रत्यक्ष चुनाव के जरिए हम लोग एज अ जनता चुनते हैं। जैसा जाओगे ना, जाते हो, आपने वोट दिया, आपके यहां पर काले रंग की हिंग लग गई कि भैया इसने वोट दे दिया, कोई लोग कि कोई इंसान डबल वोट ना कर पाए। अभी तो ये बात चल रही है कि भैया इलेक्ट्रॉनिक वोट कराए जाएंगे कि आप घर से बैठे फोन से वोट कर सकते हो, और लोकसभा विधानसभा का चुनाव एक साथ कराया जाए जिससे कि पैसे बचाए जा सकें। तो काफी सारी बातें इसको चीजों को इंप्रूव करने के बाद चल रही है। तो लोकसभा के इलेक्शन में डायरेक्ट इलेक्शन होगा, डायरेक्टली जनता के द्वारा, डायरेक्टली जनता के द्वारा जनता के प्रतिनिधित्व को या जनता के रिप्रेजेंटेटिव को चुना जाएगा, समझे? ये आपका पॉइंट यहाँ पर समझने वाला है। और जो लोग और जो सरकार ज्यादा सीटें पालेगी वो अपनी सरकार बनाएगी, ठीक है। चलिए वापस आएंगे इसी के ऊपर कि लोकसभा के क्या क्या नाम है। लोकसभा भैया आप चाहो तो बेटा एक बार इसको लिख लो। कुछ बच्चे मेरे वो समझदार भी होंगे जो बच्चे बैठकर स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, लेकिन मैं आपको यही बोलूंगा कि स्क्रीनशॉट लेने से बेटर है कि आप साथ साथ लिखते रहो, क्योंकि चार चीजें जो आपके एग्जाम को पास करवाएंगी। एक, note making by yourself, taking live classes and making your own personal notes, because personal notes की अपनी बेटा अलग बात होती है। थर्ड चीज रिवीजन, आप कितनी बार रिवाइज करते हो चीजों को वो बहुत मैटर करती है। Last point is test, mock test, क्या आपने जो पढ़ा क्या वो आपको आता है कि नहीं आता है ना, ये पॉइंट बहुत जरूरी है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे इसके साथ। अब बेटा वही दोबारा चीज रूटीन में चलेगी कि भैया Lok Sabha constitutionally the house of people, ये इसका नाम लिखा हुआ है संविधान के अंदर, is the lower house of Indian bicameral parliament with the upper house as Rajya Sabha. यानी कि बेटा अगर बात आए लोअर हाउस की, लोअर हाउस वो होगा लोकसभा। अगर बात आए अपर हाउस की, अपर हाउस तो बात वो आए, उसका मतलब होगा राज्यसभा। गलती नहीं करेंगे एग्जाम में, क्योंकि ये गलती बहुत सारे बच्चे कर कर आते हैं। एक बार अभी मैं क्लास ले रहा था, मैंने क्वेश्चन लाइव क्लास चल रही थी, वहां पर मैं एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कराता हूं, तो वहीं बच्चे ने बोला कि सर अपर हाउस तो लोकसभा होता है, आप गलत बता रहे हो। फिर मैंने उसको शांति से समझाया कि बेटा नहीं होता, ठीक है। इसके साथ साथ अगर आप में से कोई बच्चा मेरे साथ डेली जुड़ना चाहता है gk gs के एमसीक्यू की प्रैक्टिस करने के लिए, बेटा तो रोज मेरी क्लास होती है तीन बजे, three P M and nine forty five P M. आप मेरे साथ इन दोनों टाइम पर, आप मेरे साथ बेटा इन दोनों टाइम पर जुड़ सकते हो और gk gs के एमसीक्यूज की बहुत सारी प्रैक्टिस कर सकते हो। और आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे वो एसएससी का, सीजीएल, एमटीएस, सीएचएसएल, कोई भी हो, रेलवेज, ईपीएफओ, जेएनयू, इग्नो, आपका विश्व भारती नया आया है, कोई एग्जाम दे रहे हो, वनडे एग्जाम आपका है, अगर सीडीएस, एनडीए भी है तो भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। इस समय पर आपका मैं बहुत शानदार gk gs के एमसीक्यू प्रैक्टिस कराता हूं। आगे बढ़ेंगे एक बार। Member of Lok Sabha are elected by an adult universal suffrage. क्या होता है बेटा ये एडल्ट यूनिवर्सल सफरेज? कि भैया वोट देने की उम्र जो कि है अट्ठारह, जो कि है अट्ठारह, पहले थे इक्कीस, अब वो अठारह हो चुकी है। And a first past to post system to represent their respective constituencies and they hold their seats for five years until the body is dissolved by the president on advice of the council of minister. ठीक है, आगे बात करेंगे इसके बारे में, रिजोल्यूशन क्या होता है। घबराने की बात नहीं है बेटा, यही बात आगे हिंदी में लिखी हुई है कि लोकसभा संवैधानिक रूप से लोकसभा भारत की द्विसदनीय संसद का निचला सदन है, जिसमें उच्च सदन राज्यसभा है। लोकसभा के सदस्य वयस्क, सार्वभौमिक मताधिकार और अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करने के लिए पहले अतीत पद प्रणाली द्वारा चुने जाते हैं और वे पांच साल तक या राष्ट्रपति की सलाह पर निकाय को भंग किए जाने तक अपनी सीटों पर बने रहते हैं। तो यहां पर बहुत बढ़िया पॉइंट यह जानने का है कि भाई लोकसभा की ड्यूरेशन क्या होगी। Duration of Lok Sabha and Rajya Sabha, duration of Lok Sabha and Rajya Sabha, ये पॉइंट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों आइए जानते हैं। बात हो ड्यूरेशन की, पहले बात करेंगे लोकसभा की, पहले बात करेंगे लोकसभा की। तो लोकसभा का चुनाव होगा, चुनाव के बाद लोकसभा चुनी जाएगी और लोकसभा का टाइम पीरियड है फाइव इयर्स। लोकसभा का टाइम पीरियड है फाइव इयर्स। क्या सर इस फाइव ईयर के टाइम को क्या हम कम कर सकते हैं या हम इसको बढ़ा सकते हैं? सर दोनों चीजें पॉसिबल हैं बेटा, दोनों चीजें पॉसिबल हैं, कम भी कर सकते हैं बढ़ा भी सकते हैं। पहले बात करेंगे बढ़ाने की, पहले बात करेंगे पॉजिटिव पॉइंट की, पहले क्यों कम करना है, पहले बढ़ाने की बात करो। मानो भारत के अंदर आपातकाल की स्थिति है, मानो भारत के अंदर नेशनल इमरजेंसी की स्थिति चल रही है, तो उस केस में लोकसभा की टेन्योर को एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है।
एक साल के लिए बढ़ाया जाएगा एक बार में, और कितनी बार बढ़ाएंगे ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर, ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर, ठीक है। तो एक साल के लिए एक बार में बढ़ाया जा सकता है, लेकिन कितनी बार बढ़ाएंगे ये डिपेंड करेगा कि आपातकाल कितना लंबा चल रहा है। भगवान करे जरूरत पड़े ना कभी, पांच साल अपना काम करे आगे निकल जाएंगे, है ना भैया। और सर कम कैसे करेंगे? मानो एक होता है डिसोल्यूशन, एक होता है dissolution of Lok Sabha, dissolution of Lok Sabha जो करता है प्रेसिडेंट, जो करता है प्रेसिडेंट। एग्जाम्पल लेते हैं आपसे, मैं एग्जाम्पल लूंगा आपसे एक। मानो सरकार ने बजट पेश किया, मानो सरकार ने बजट पेश किया और बजट के ऊपर जब वोटिंग कराई गई तो सरकार का बजट फेल हो गया। ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जब 300 लोग सरकार के बैठे होंगे तो डेफिनेटली मेजोरिटी से पास हो जाएगा। लेकिन मानकर चलो कि किसी दो पार्टी ने मिलकर एक पार्टी बनाई है, है ना, और दोनों पार्टी में टल गई है फूट, ऐसा मानकर चलते हैं, दोनों पार्टियों में डल गई है फूट, मानकर चलो, और एक पार्टी ने, मतलब एक फाइनेंस मिनिस्टर ने बजट को पेश किया और दूसरी पार्टी ने पहले ही प्लान कर रखा था कि इस बार इनका बजट फेल कर देंगे, और भैया बजट संसद में फेल हो गया। जैसे ही बजट जैसा बड़ा बिल संसद के अंदर फेल होगा, उसी समय opposition party no confidence motion resolution start कर देगी लोकसभा के अंदर। अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है तो वहीं पर राष्ट्रपति के पास हक है कि वो लोकसभा को भंग कर देगा और दोबारा से फ्रेश इलेक्शन करवाए जाएंगे, दोबारा से फ्रेश इलेक्शन कराए जाएंगे। एक्चुअली होता क्या कि अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया तो जो हमारा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, जो हमारी सरकार है, वो रिजाइन कर देगी विद प्राइम मिनिस्टर। और जब ऐसा होगा तो लोकसभा अपने आप पांच साल से पहले ही भंग हो जाएगी, और जैसे ही भंग हो जाती है उसके बाद फ्रेश इलेक्शन करवाए जाएंगे, समझे? तो यस, समय को कम भी किया जाता है, इस समय को बढ़ाया जाता है, लेकिन संविधान के अकॉर्डिंग अगर सब कुछ सही चल रहा है तो लोकसभा की एज होगी पांच साल, लोकसभा की एज होगी पांच साल। अगर लोकसभा की एज पांच साल है तो लोकसभा के मेंबर की भी एज पांच साल ही होगी, टेन्योर पांच साल होगा। पांच साल के बाद फ्रेश इलेक्शन देश के अंदर करवाए जाएंगे, हर पांच साल के बाद, ठीक है। ये पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट, राज्यसभा कि सर राज्यसभा का ड्यूरेशन क्या होती है? राज्यसभा की बेटा कोई भी ड्यूरेशन नहीं होती, बिकॉज राज्यसभा को, because Rajya Sabha is a permanent chamber, Rajya Sabha is the permanent chamber. Sir क्या मतलब है इसका? मैंने क्या बोला आपको कि भैया लोकसभा को डिसॉल्व किया जा सकता है लेकिन राज्यसभा को डिसॉल्व नहीं किया जा सकता। राज्यसभा के जो मेंबर है, राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं बेटा वो करेंगे रिजाइन, वो करते हैं रिजाइन, वो करते हैं रिजाइन, ठीक है। One third member, one third member every second year, one third member every second year, यानी कि हर दो साल में राज्यसभा के वन थर्ड मेंबर रिजाइन कर देते हैं। तो सर क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि राज्यसभा के जो मेंबर हैं, जो राज्यसभा के मेंबर हैं, उनका टेन्योर कितना होगा? उनका होगा बेटा सिक्स इयर्स, उनका होगा सिक्स इयर्स। इस प्रकार से गणित लगाई गई है कि तीन दूनी छह, कि एक मेंबर राज्यसभा के अंदर छह साल के लिए रहेगा और जिसका छह साल का टेन्योर खत्म हो गया वो अपने आप रिजाइन कर देगा, किससे? अपनी सीट से, और उस सीट के लिए नए इलेक्शन करवाए जाएंगे। उस सीट के लिए नया इलेक्शन या फिर नया राज्य अपने लोग को भेजकर चुनकर भेज देगा, भाई हमारा बंदा आज से ये बैठेगा छह साल के लिए। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि राज्यसभा का ड्यूरेशन क्या होता है, आंसर इज कि सर राज्यसभा का ड्यूरेशन कोई नहीं होता, पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट कि भैया जो ये राज्यसभा है, क्या ये जो इसके मेंबर्स हैं उनका समय क्या होगा? उनका होगा छह साल। तो अगर आप में से कोई बच्चा राज्यसभा का मेंबर बन जाए, है ना, तो क्या करोगे? तो आप छह साल तक मेंबर बन के रह सकते हो, ठीक है। चलिए अगला point, duration of the Lok Sabha and Rajya Sabha. The Council of States shall not be subject to dissolution, but nearly as possible one third of the member of the Rajya Sabha shall retire as soon as may be on the expiration of every second year. हर दो साल के खत्म होने के बाद वन थर्ड मेंबर राज्यसभा के रिटायरमेंट ले लेते हैं, ठीक है। काउंसिल ऑफ स्टेट्स यानी कि राज्यसभा का विघटन नहीं हो सकता, it is a permanent house, लेकिन संसद द्वारा कानून द्वारा इस संबंध में बनाए गए प्रावधानों के अनुसार प्रत्येक दूसरे वर्ष की समाप्ति पर यथासंभव लगभग एक तिहाई सदस्य जल्द से जल्द सेवानिवृत्त हो जाएंगे। सिंपल, ठीक है, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट पॉइंट, अब बात आएगी लोकसभा की। Lok Sabha, the house of the people that is Lok Sabha unless sooner dissolved shall continue for five years. Very good point कि जब तक लोकसभा को डिसॉल्व नहीं किया जाएगा, यानी कि लोकसभा डिसॉल्व होएगा, लोकसभा डिसॉल्व हो सकता है, है ना, तो Lok Sabha is not a permanent chamber, हर पांच साल के बाद नई लोकसभा बनाई जाएगी, ठीक है। From the date appointed for its first meeting but no longer and the expiration of the said period of five years. क्या बोल रहा है बेटा, हिंदी पढ़ने जा रहा है, इसकी पढ़ाई इंग्लिश हो गई। लोकसभा जब तक कि पहले भंग ना हो जाए अपनी पहली बैठक के लिए नियत तिथि से पांच वर्ष तक जारी रहेगी और इससे अधिक नहीं आता पांच वर्ष की उक्त अवधि की समाप्ति करेगी, ठीक है। मतलब भैया लोकसभा का टाइम पीरियड पांच साल तक रहेगा। एक बार आप इसको पढ़ लीजिए जिससे कि आपको थोड़ा सा और समझ आना चालू हो जाए।
राइट। क्योंकि बेटा वो भी जानना इंपॉर्टेंट है, वो भी जानना इंपॉर्टेंट है। तो इसके साथ साथ मैं आपको अब एक क्वेश्चन कराऊंगा और आप इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है पहला, this is your first question. आप आंसर ऐसे देंगे जैसे मानो कि हमारे पास यहां पर चार स्टेटमेंट लिखी हुई हैं, ए बी सी डी। आप मुझे आंसर दोगे कि सर फर्स्ट का आंसर, मानो कि मान लेते हैं कि मुझे पता नहीं है क्या आंसर है, मानो कि फर्स्ट का आंसर ए है, तो आप मुझे आंसर ऐसे दोगे कि सर फर्स्ट का आंसर ए है, ठीक है। और हमारी टीम आपको बताएगी कि भैया आपका आंसर करेक्ट है या आपका आंसर गलत है, ठीक है। तो ये बेटा आपके लिए सारे होमवर्क्स हैं, आपने इसका आंसर मेरे को देना है। क्या क्वेश्चन है कि what are the qualification required for a person to participate in the Lok Sabha election. The person, मतलब भैया ये क्या लिखा है, आपकी बातें हमने पढ़नी है, चार बातें, क्या क्या रिक्वायरमेंट चाहिए आपको ये बताना लोकसभा मेंबर बनने के लिए। पहला, the person must be at least 25 years of age, अच्छा। The person should not have any criminal records, ठीक है। The person should have proper educational qualification, okay. The person must be a citizen of India. देखो यह बात समझने वाली क्या है कि सर लोकसभा का मेंबर बनने के लिए सर क्या एलिजिबिलिटी चाहिए, कि सर क्या एलिजिबिलिटी चाहिए, ठीक है। सर वाई लोकसभा, यहां पर आप साथ साथ राज्यसभा की बात भी कर लीजिए। बेटा अगर आपसे एज की बात करूं, एज की, तो लोकसभा के लिए 25 साल, 25 इयर्स ओल्ड, राज्यसभा के लिए 30 साल। दो बातें हो गई, 25 और 30, दो बात समझ आ गई मेरी आपको। इसके बाद वो इंडियन सिटीजन होना चाहिए, he should be a citizen of India, यानी कि भैया भारत का नागरिक चाहिए हमको बंदा, भारत का हमें वो नागरिक चाहिए, ठीक है। इसके बाद कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए। यहां पर भी एक्सेप्शन है एक, जैसे अभी राहुल गांधी का केस चला तो क्या किसी ने सोचा कि राहुल गांधी को बीजेपी दो साल का, दो साल की ही सजा दिलवानी क्यों चाहती है, डेढ़ साल क्यों नहीं या पांच साल क्यों नहीं? क्योंकि अगर किसी मेंबर ऑफ parliament को दो साल या दो साल से ऊपर की सजा हो जाती है तो वो छह साल तक बैन हो जाएगा इलेक्शन लड़ने के लिए। लेकिन अगर किसी मेंबर ऑफ parliament को दो साल से कम की सजा होती है तो वो दोबारा इलेक्शन लड़ सकता है या उसकी सदस्य, उसकी सदस्यता खत्म नहीं होगी। मानो कि मैं मेंबर ऑफ parliament हूं, मेरे ऊपर किसी ने केस कर दिया, और अगर मुझे सजा सुनाई दी गई दो साल से कम की तो मैं दोबारा इलेक्शन लड़ सकता हूं बाहर आते ही। लेकिन अगर मुझे सजा सुनाई जाएगी दो साल से ऊपर की तो मैं छह साल तक बैन हो गया इलेक्शन लड़ने के लिए, समझे? तो क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, यह बात सही है। अगर मैं इसके अकॉर्डिंग आगे चलूं, अपने क्वेश्चन पर चलूं, तो भैया यहां पर मेरी पहली वाली स्टेटमेंट तो करेक्ट है, ठीक है, the person should not have any criminal record, यह भी करेक्ट है। सिटीजन होगा, बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का कोई भी पॉइंट नहीं दिया गया कि भैया आपको बीए करनी है, आपको मास्टर्स डिग्री करनी है, आपको बैचलर करनी है, यह कहीं पर नहीं लिखा हुआ। तो ये वाला पॉइंट मेरा गलत हो गया, तो मेरा आंसर बेटा यहां पर क्या बनेगा, right answer is, right answer is A B and D. यहां मेरा सी करेक्ट हो गया, यहां पर मेरा सी करेक्ट हो गया। अब मैं जानना ही चाहता हूं आप लोगों से कि आप में से किस किस बच्चे ने सी आंसर दिया, और ईमानदारी से आंसर लिखना, ठीक है, बिल्कुल ईमानदारी से, जो आपको लगता है आंसर वही लिखिएगा आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। एलिजिबिलिटी, इसकी बात तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसमें क्या बात करनी है और, है ना, ये बात तो बेटा हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि एलिजिबिलिटी क्या रहेगी। अगर एलिजिबिलिटी की बात ही करनी थी, ये तुमने ऑलरेडी कर दी है, तो इसमें तो कोई पॉइंट ही नहीं है, है ना। दोबारा समझ लेते बेटा एक बार। अगर बात करी जाए लोकसभा की तो 25 इयर्स, अगर बात करी जाए राज्यसभा की तो भैया 30 इयर्स। ये पॉइंट आपका एज वाला हो गया। भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक होना जरूरी है, ठीक है। दूसरा, कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स नहीं होनी चाहिए, कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स नहीं होनी चाहिए। अगला, बैंक करप्ट, इंसॉल्वेंट, यानी कि उसका दिवालिया, यानी कि उसका दिवालिया नहीं निकला होना चाहिए। अब दिवालिया का मतलब क्या है? माना आपने किसी, आपके पास आपकी कोई कंपनी थी अपनी, आपने बैंक से लोन लिया एक हज़ार करोड़ का, आप लौटा नहीं पाए, आपने बैंक करप्ट घोषित कर दिया कि मैं तो बैंक करप्ट, मेरा पैसा ही नहीं है, तो ये भी तो एक तरीके का क्राइम ही हुआ ना, पैसा लेके पैसा नहीं दिया आपने। वो तो सरकार ने आपको बचने का लिए एक प्रोविजन दिया हुआ है कि भैया लोगों को मारना चालू ना कर दे। तो person should not be declared as a bankrupt और insolvent by any court of India, by any court of the India, ठीक है भैया। तो ये सारी आपकी एलिजिबिलिटीज हैं, ये आपकी एलिजिबिलिटी पूरी करनी है, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़े, अगला पॉइंट क्या है, सेशन ऑफ parliament. अब parliament के सेशन क्या होते हैं बेटा, हमें ये जानना पड़ेगा कि parliament के सेशन क्या होते हैं। parliament के तीन सेशन होते हैं, कौन कौन से सर? एक आपका होगा बजट सेशन, एक आपका होगा बेटा बजट सेशन, राइट, एक बेटा आपका होगा मानसून सेशन, मानसून सेशन, एक बेटा आपका होगा winter session, winter session. Budget, monsoon और विंटर। बजट स्टार्ट होगा बेटा फरवरी, चलेगा मई तक। ये स्टार्ट होगा फरवरी में और ये चलेगा मई तक, ठीक है। ये स्टार्ट होगा जुलाई में, जुलाई में और चलेगा सितंबर तक, और चलेगा सितंबर तक, ठीक है। अब सर बचा विंटर, तो बेटा विंटर स्टार्ट होगा नवंबर में, चलेगा दिसंबर तक, चलेगा नवंबर में, बनेगा और चलेगा दिसंबर तक, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट सेशन ये वाला है, फरवरी, मार्च, अप्रैल में, ये चार महीने तक चलता है, बाकी सारे दो दो महीने के चल रहे हैं। यही ये वाला इंपॉर्टेंट क्यों है बेटा? क्योंकि इसी के अंदर फर्स्ट फरवरी को भारत के वित्त मंत्री यानी कि भारत के फाइनेंस मिनिस्टर बजट को पेश करते हैं, बजट को पेश करेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, हमारे संविधान में बजट का नाम, बजट वर्ड कहीं पर भी यूज नहीं किया गया। आर्टिकल 112 बात करता है, और वो बात करता है किसकी? बात करता है वो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, annual financial, annual financial statement की, ठीक है। वो बात करेगा एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, करेक्ट। ये आपका पॉइंट है यहां पर, ये आपने याद रखनी बेटा बातें, ये सारी बातें काफी इंपॉर्टेंट है आप। अगर मैं आगे बढ़ूं उसके बाद तो भैया सेशन ऑफ parliament तीन चीजें और भी होती हैं। पहला होगा आपका एडजर्नमेंट, दूसरा बेटा आपका होगा, तीन होते हैं, एडजर्नमेंट होगा आपका एक, एक आपका होगा प्रोरोगेशन, एक होगा आपका प्रोरोगेशन, तीसरा बेटा आपका होगा डिसोल्यूशन, तीसरा आपका होगा डिसोल्यूशन, ठीक है। एक आपका इसके अलावा एक्स्ट्रा होता है that is summon, that is summon, ठीक है, राइट। ये क्वेश्चन है आपका। अब क्या होता है ना कि इसके अंदर भी काफी चीजें आपको समझनी पड़ेंगी अभी कि एडजर्नमेंट क्या होगा, प्रोरोगेशन क्या होगा। जैसे मानो कोई लोकसभा की एक दिन पर सिटिंग चल रही है, है ना, कोई ऐसी बात होगी सिटिंग को एंड करना पड़ा। आपने कभी अखबार में पढ़ा होगा कि आज की सिटिंग को रद्द किया गया या आज की बैठक को रद्द किया गया। अगर किसी एक दिन की बैठक को, अगर किसी एक दिन की बैठक को या फिर सिटिंग को एंड कर दिया जाए तो उसे बोलते हैं, उसे बोलते हैं एडजर्नमेंट, इसे बोलते हैं एडजर्नमेंट। तो एडजर्नमेंट मीन्स क्या होगा? एडजर्नमेंट का मतलब होगा end of one sitting, end of one sitting, not a session. Session तो चार महीने का, दो महीने का, दो महीने का होता है, लेकिन सिटिंग सिर्फ एक दिन की होती है। अगर एक सिटिंग को एंड करने की बात है तो उसका मतलब क्या आएगा? दैट मीन्स इज एडजर्नमेंट, कि एक सिटिंग को एंड कर दिया, ठीक है, वो हो गया एडजर्नमेंट। फिर आएगा आपका प्रोरोगेशन, यानी कि इसके अंदर मतलब क्या होगा बेटा कि एक सेशन को, कि एक पूरे सेशन को एंड कर दिया, क्या मतलब बेटा कि सर टर्मिनेशन, कि sir termination of a session, termination of a session of Lok Sabha. मानो कि मॉनसून सेशन है, किसी वजह से पूरे के पूरे मॉनसून सेशन को ही खत्म कर दिया कि इस बार मॉनसून सेशन होगा ही नहीं, उसे क्या बोलेंगे बेटा? उसको बोलेंगे प्रोरोगेशन। ठीक है, थर्ड पॉइंट डिसोल्यूशन। यहां पर क्या होगा? टर्मिनेशन ऑफ लोकसभा, यहां पर होगा टर्मिनेशन ऑफ लोकसभा, यानी कि भैया लोकसभा को ही भंग कर दिया, लोकसभा को ही भंग कर दिया। इसके बाद क्या होगा? इसके बाद फ्रेश इलेक्शंस करवाए जाएंगे, इसके बाद फ्रेश इलेक्शंस करवाए जाएंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि हु कैन समन, प्रोरोग और डिसॉल्व द हाउस। एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ध्यान दीजिएगा बेटा स्क्रीन पे एक बार, कि हु कैन समन, यानी कि कौन लोकसभा को बुला सकता है, कौन लोकसभा को, हु कैन प्रोरोग, यानी कि पूरे सेशन का अंत कर सकता है, पूरे सेशन का अंत कर सकता है, या फिर डिसॉल्व, या फिर dissolve the Lok Sabha. Who can summon the Lok Sabha, who can prorogue the Lok Sabha, who can dissolve the Lok Sabha, यानी कि लोकसभा को भंग करना। ये तीनों काम कौन करता है? Right answer is, right answer is president of India, right answer is president of India. तो मेरा आपसे यहां पर एक और क्वेश्चन है, ये आपका एक्चुअल होमवर्क है, आपने मुझे इसमें कमेंट कर दोगे इसका आंसर क्या होगा। कि सर आपने चार चीजें बताई अभी तक, कि सर आपने अभी तक चार चीजें बताई हैं। एक बताया आपने एडजर्नमेंट, कि जब एक सिटिंग का एंड किया जाएगा। आपने बताया सर एक समन किया जाएगा, सर ने बताया कि एक प्रोरोगेशन प्रोरोग किया जाएगा, आपने बताया कि सर डिसॉल्व किया जाएगा। सर चार में से तीन काम तो राष्ट्रपति साहब खुद कर रहे हैं, चार में से तीन काम तो राष्ट्रपति साहब खुद कर रहे हैं। बचा क्या कि सर एडजर्नमेंट कौन करेगा? एडजर्नमेंट ऑफ लोकसभा, ये इसे करने की पावर किसके पास है? इसे करने की पावर किसके पास है? आप मुझे ये आंसर दीजिए। आपका बेटा होमवर्क है, इसका मुझे सारे के सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे, इसका मुझे सारे के सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे, ठीक है, कि भैया एडजर्नमेंट ऑफ लोकसभा किसके द्वारा करी जा सकती है, ठीक है, राइट। अगला आगे बढ़ेंगे, चलिए अगला पॉइंट। ये पॉइंट है ना आपका जो है बैठक है सिटिंग, कि ये कौन करता है, आप मुझे इसका आंसर देंगे कि ये कौन करता है। चाहे बात इसकी करूं चाहे बात इसकी करूं, इसे तो करेगा राष्ट्रपति, इसको तो करेगा राष्ट्रपति, हिंट दे दो, चलो हिंट दे देता हूं, इसको राष्ट्रपति नहीं करता, ठीक है, हिंट दे दी मैंने आपको एक, इसको राष्ट्रपति नहीं करता, इसको भी करेगा राष्ट्रपति। अब आप मुझे ये बताएंगे कि इनमें से इसको राष्ट्र इसको कौन करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे इसके साथ। अब बेटा प्रेसिडेंट के दो स्पेशल एड्रेस सेशन एड्रेस होते हैं, एक बार इसको आप पढ़ लीजिएगा कि लोकसभा के प्रत्येक आम चुनाव के बाद प्रथम स्तर के प्रारंभ में, यानी कि जब एक नई लोकसभा बनेगी तो लोकसभा के पहले पहले दिन प्रेसिडेंट एक स्पेशल एड्रेस करेगा और बताएगा भैया ये चुनकर आए हैं, इनका ये काम होगा, फलाना फलाना बातें करेगा। इसके बाद हर वर्ष प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र के प्रारंभ में राष्ट्रपति एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों को संबोधित करेंगे और संसद की उसके आह्वान के कारणों से अवगत कराएंगे। यानी कि दो बार प्रेसिडेंट के स्पेशल एड्रेस होंगे parliament में, एक जब नई लोकसभा बनकर आएगी पांच साल के अंदर पहली बार, और दूसरा हर साल का जब पहला सेशन होगा दैट इज बजट सेशन, तो पहले दिन फाइनेंस मिनिस्टर से भी पहले प्रेसिडेंट साहब parliament में दोनों सदनों को संबोधित करेंगे, ठीक है। ये आपके parliament के प्रेसिडेंट के स्पेशल एड्रेस होता है। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। आर्टिकल 79 कि भैया parliament का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे होगा, आर्टिकल 80 राज्यसभा, आर्टिकल 81 लोकसभा, आर्टिकल 83 duration of the houses, article 84 qualification. हम ये सारी बातें ऑलरेडी कवर कर चुके हैं लेक्चर के अंदर और आई होप कि आपको पूरा कवर लेक्चर समझ आया होगा। अगर आपको लेक्चर में कोई भी डाउट है, what is the full form of member of MP, that right answer is member of parliament. आपका भी बेटा यहां पर करेक्ट हो गया। अगर आगे बढ़ेंगे इसके बाद, with reference to joint sitting of the house consider the following statement, कि भैया जॉइंट सिटिंग क्या होगा इसके अंदर, तो ये आपके एक, ये बेटा आपके एक, ये आपके दो और ये आपके तीन, चार, पांच, छह, सात और ये आपके सात इसके अंदर एमसीक्यूज है, सात बेटा इसके अंदर आपके एमसीक्यूज हैं। और आपने इन सात एमसीक्यूज के अंदर आपने, मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए दिया बेटा, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, यहां से लेकर एंड तक ये आपकी प्रैक्टिस के लिए, आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए। और अगर आपको कोई भी चीज समझ लेक्चर में नहीं आई है, इन सातों एमसीक्यूज में आपको कोई डाउट आता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हो कि सर ये वाला हमें एमसीक्यू समझ नहीं आया, मैं आपको मैं वहीं पर आंसर दे दूंगा। सर ये पीडीएफ कहां से मिलेगी बेटा? इस पीडीएफ को बेटा पाने का एक तरीका है, बहुत सिंपल। क्या तरीका है वो, कि आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे, आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे, उस पर आपको मिलेगा एक पॉइंट कम्युनिटीज का, बिल्कुल नीचे नीचे कम्युनिटीज आती हैं, ठीक है। कम्युनिटीज के नीचे आपको मिलेगा, क्या मिलेगा बेटा कम्युनिटी के नीचे बेटा, उसके नीचे आपको मिलेगा एक्सप्लोर ग्रुप्स, फिर आपको मिलेगा बेटा एक्सप्लोर ग्रुप्स। जैसे ही आप एक्सप्लोर ग्रुप पर आओगे आपको दिखेगा एक नाम, नाम है बेटा वो, वो नाम होगा जीएस, ये लिखा है ना GS by Sahil Madaan sir, GS by Sahil Madaan sir. आप यहां पर मेरे ग्रुप को ज्वाइन करोगे, वहां पर आप कमेंट भी लिखते हो कि सर पीडीएफ दे दो, मैं वहां पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है।
आप मेरे साथ दो जगह जुड़ सकते हो, एक हमारी एप्लीकेशन पर और एक मेरे साथ टेलीग्राम पर। दोनों के ही, दोनों के ही नाम gs by sahil madaan ही है। बेटा आज का लेक्चर यहीं पर खत्म करेंगे हम। आई होप कि आपको ये सारे क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे, उसका आंसर सही दोगे। मैं चाहता हूं बेटा ये चीज, कोई भी चीज अगर समझ ना आई हो, कोई एमसीक्यू दिक्कत दे रहा हो, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हो, बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मेरे भाई, मेरे दोस्त, बेटा आज के लिए इतना ही। आई होप आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपका एग्जाम बहुत शानदार जाए। तो all the very best for your exam, take care and जय हिंद। चलिए।